आज बनाते हैं हम लसन की ऐसी चेटनी जिसे हम मेहनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और खाने में तो क्या ही बात दे इसकी इतनी टेस्टी लगती है यह इसके लिए लिए फ्राइपन इसमें दालेंगे दो चम्मच तेल तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे देखे तेल गरम ह मुंखळी यह पूली देड़ सो ग्राम मूंख लिया है यह फूली ने गरेंगे अच्छे से फ्राइए अंब यह चैटक ने केसी आवाज दाली है मूंखळीं की इसमें एड़ करेंगे यह लंसन यह देड़ सो ग्राम में पुरा वजन करेंगे तो ताफि में इसे भी फ्र लौफा औरियल यह इसमें आड़ करेंगे इसे में तोड़ कि यह साफ निय संप यह इसमें में रहा है सिर दालम नहीं टीकों दर्रकल इतले हैं 25 Im तो चुका है देखिए लसुन का कलर खोपरों का कलर अब इसमें एक चमच दालेंगे जीरा हलका साथ जीरे को स्मीय कर लेंगे इसके भी साइड में कर लेंगे दो चमच सफेद तिल दो चमच साबुद धनिया सभी चीजों को इसमें राइ करेंगे देखिए सभी चीज अच्छे से बूरे जा रही है कुल मिला के सभी चीजों को बूरने के लिए हमें साथ से आट मिनिट का टाइम लगेगा अब पराठे के साथ खाईए आप चाहे तो गुंदेवी आटे में दाल के भी इससे बना सकते हैं मसाला पराठा इससे अच्छे से हो चुकी है देखिए मैं आपको दिखा रही हूं अब करते हैं चूले को बंद और इसे थोड़ा सा थंडा कर लेते हैं सभी चीज थंडी हो गई है इसे दालेंगे नमा एक चमच आप चाहे तो आमचोर पाउडर भी दाल सकते हैं थोड़ा सा खटास के लिए लेकिन मैं न पारीक नहीं पीसना है मैं इसे पीस के बताती मि यह देखिया है अगले वीडियो में तब तक के लिए अलहाफी कर दो